Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए बहुत ही यूजफुल वीडियो लेके आई हूँ जो कि आपके बहुत काम आने वाला है। पूरे साल तक आप इनका यूज कर सकते हैं। अगर आप दिवाली के दिए को बेकार समझकर फेंक देते हैं तो दिया फेंकने से पहले ये वीडियो एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही काम की है और आप पूरे साल इसका यूज करेंगे और सोचेंगे कि पहले क्यों नहीं हमें पता था। तो चलिए इस वीडियो को मैं स्टार्ट करती हूँ। और मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, स्किप ना करें। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें अपने फ्रेंड्स फैमिली में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो दिए हमने दिवाली पे जलाए थे उनको ले लेना है। उसके बाद जो बाती पड़ी हुई है इसके अंदर उसको हमें निकाल लेना है। सारी अगर ऑयल है तो वो भी, घी है तो वो भी आप निकाल सकते हैं। उसके बाद हमें एक भगोना लेना है। उसके अंदर हमें एक गिलास पानी डाल देना है। जितना दिया आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से ले ले पानी को। उसके बाद यहाँ पे एक चम्मच हम सर्फ, यहाँ पे मैं टाइट का यूज कर रही हूँ, आपके पास जो भी सर्फ पाउडर हो उसका आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने दिए निकाल के रखे थे और उसके अंदर हमें ये दिए निकाल देना। ये प्रोसेस हमें इसलिए करना है क्योंकि दिए के अंदर ऑयल चिकनाई होती है तो वो चीज़ को हमें निकाल लेना है। उसके बाद हम निकाल के और हमें थोड़ी देर रखना है। उसके बाद हमें इसको सुखा लेना है, अच्छे से पोंछ के साफ़ कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस में चलेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये जो विम बार नीचे हम यूज करते हैं बर्तन धोने में और नीचे जम जाता है, बच जाता है, तो उसका हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो यहाँ पे दिए मैंने ले लिए हैं और उन दिए में हमें क्या करना है आगे आप पूरा प्रोसेस देखिएगा। तो ये जो पाउडर है, विम बार है, इसको हमें दिए के अंदर अच्छे से भरना है। इसे अच्छे से दबा दबा के भर लेना है ताकि ये निकले नहीं। और इसको आगे क्या करना है, इससे हम क्या करेंगे, पूरा प्रोसेस देखने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, स्किप नहीं करना है, नहीं तो फिर आप पूरा प्रोसेस नहीं जान पाएंगे। तो ये बहुत ही यूज़फुल वीडियो है और आप पूरा इसको ज़रूर देखिएगा। तो इसे देखिए, मैं इस तरह से अच्छे से भर लूँगी और मैं इसमें आपको दो तीन तरीके बताऊंगी क्या-क्या है, वो आगे आपको पूरा तरीका पता चलेगा। तो एक देख के आप ना स्किप करें, आप पूरा वीडियो को ज़रूर देखें। तो यहाँ पे इसको देखिए मैंने अच्छे से भर लिया है और इसको हम एक साइड में रख देंगे। उसके बाद हम दूसरे प्रोसेस में चलेंगे। दूसरे में तब तक हम इसको सूखने के लिए रख देते हैं। दूसरे तरीके में हम जो है मिट्टी लेंगे और आप चाहें तो सूखा मिट्टी भी ले सकते हैं या गमले की मिट्टी ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा आप पानी डाल लीजिए और उसको अच्छे से मेल्ट कर लीजिए इस तरीके से। और इसका हमें क्या करना है वो मैं आगे आपको दिखाती हूँ। अब इस मिट्टी के अंदर हम एक चम्मच के करीब सर्फ डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिट्टी के अंदर मिक्स कर लेंगे।
तो ये हमारा पेस्ट बन के रेडी हो चुका है और अब हम इसको दिए में अच्छे से दबा के भर लेंगे। ये थोड़ा गीला ही रखना है क्योंकि गीला रहेगा तो अच्छा रहेगा, अच्छे से जम जाएगा और नहीं तो फिर अगर बहुत सूखा रहेगा तो फिर वो अच्छे से जमेगा नहीं, इसलिए थोड़ा सा आपको इसको गीला ही रखना है ताकि अच्छे से वो सूख के और जम जाए। तो इसको भी सूखने के लिए रख देंगे। थर्ड प्रोसेस में क्या करना है, हमें दो चम्मच बेकिंग सोडा लेना है। जो बेकिंग सोडा हम खाने में यूज करते हैं वही लेना है और उसके बाद इसके अंदर एक चम्मच सर्फ पाउडर को मिलाना है। दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है। इसमें हमें थोड़ा सा पानी डालना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम इसके अंदर पानी डालेंगे अच्छे से मिलाने के बाद। तो यहाँ देखिए इसका एक पेस्ट हमें रेडी कर लेना है और फिर क्या करना है वो भी प्रोसेस आप पूरा देखिएगा। तो यहाँ देखिए ये पेस्ट बन के रेडी हो चुका है और पेस्ट को हमें थोड़ा सा पतला ही रखना है और ताकि ये अच्छे से जम जाए और जम के सूख जाए, ड्राई नहीं रखना है। तो ये देखिए हमने भर दिया है और उसके बाद हमने इसको सूखने के लिए रख दिया था और ये सारे दिए मैंने तैयार करके रख लिए थे। अब इसका यूज कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी, तो वीडियो इसकी बिल्कुल नहीं कीजिएगा। तो ये देखिए हमारा तवा है और अब हम इस तवे को अच्छे से इसी से साफ़ करेंगे। तो देखिए ये मैंने जो विम बार भरा था उसको मैंने ले लिया है और उसके बाद इससे हमें ये तवा को साफ़ करना है। तवा को सबसे पहले हमें गरम कर लेना है हल्का सा, फिर पानी की कुछ छींटे डालनी है और उसके बाद जो है तुरंत हाथ नहीं लगाना, नहीं तो हाथ जल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसी से इस तवे को चमकाऊंगी क्योंकि ईंटें जो है हर समय नहीं मिलती हैं और शहरों में ख़ासकर ऐसा होता है, क्योंकि ये परेशानी मुझे भी होती थी कि ईंट नहीं मिलती थी और नीचे जाना मुश्किल होता था। तो मैंने फिर ये वाला टिप्स सोचा कि इस तरह से कर भी सकते हैं, ये भी तो मिट्टी का ही होता है ईंट की तरह। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मैं इसको घिस रही हूँ। तो इसी तरह से हमें घिसना है और इसको हमें साफ़ करना है। तो देखिए इससे करके मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। अब मैं धो लेती हूँ यहाँ पे। तो देखिए मैंने धोया और आप देख सकते हैं कितना चिकना तवा था क्योंकि मैंने पराठे बनाए थे और उसके बाद ये देखिए अच्छे से साफ़ हो गया है। अभी थोड़ा किनारे रह गया है, उसको भी हम आगे के वीडियो में साफ़ करके आपको दिखाएंगे। और जो दो चीज़ मेथड और मैंने बताया है वो भी आपके साथ उससे कैसे करना है वो भी मैं बताऊंगी। तो मिलती हूँ मैं अपने पार्ट टू में, तब तक आप अपना बहुत सारा ख्याल रखें। Thanks for watching my video.